यह उनका वेक्तिगत फैसला है, पर्सनल चोईस है उनकी, कि वो पार्टी में जाना चाहते हैं, बाकी मेरा मानना यह है कि कई ना कई हमें त्याग कर देना चाहिए, हमारा जो अंदोलन था, जो बेन बेटियों की लड़ाई थी, उसको गलत रूप ना दिया जाए, मैं अभी शुरुआत की है, मैं उसको पूरा लास तक लेकर जाऊं, जब तक जो है फेडरेशन हमारी क्लीन नहीं हो जाती, बेन बेटियों का शोशन बन नहीं हो जाता, तो मैं मेरी लड़ाई हम जो यह जारी रही है, नमसकार, स्वागत है आपका दान यूस पर, मैं हूँ आपके स शिपराज है नहीं, रैसलर विनेश फोगाट और बशरंग पूनिया के कॉंक्रिस पार्टी में शामिल होने के साथ ही हर्याना का चुनावी दंगल अब काफी दिल्चस्प होता नजर आ रहा है, जिस तरीके से रैसलर विनेश फोगाट बशरंग पूनिया और साक्षी मलि धरने पर बैठे थे, ब्रिजफूशन शरंसिंग के खिलाफ रैसलिंग फेडरेशन में खाफियों को लेकर, यौन सोशन के आरोपों को लेकर, लेकिन अच्छानक कॉंक्रिस पार्टी में वो शामिल हो जाते हैं, जिसके बाद अब हर्याना की राजनिती में एक नया और द नोने कॉंक्रिस पार्टी का दावन थाम लिया है, लेकिन अब इनकी साथी इस पूरे जो आंदोलन में रही है, साक्षी मलिक, उनका क्या होगा, उनको लेकर तमाम चर्चाय चल रही हैं, और हमारी इस न्यूज का जो हैर्लाइन है, वो भी यही है, कि विरेश और साक्षी एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे चुनावी कुस्ती या राजनिती कुस्ती, यह हम इसलिए कह रहे हैं, क्योंकि कई ऐसे पत्रकार हैं, जो दावा कर रहे हैं, कि दरसल साक्षी मलिक जो है, वो बीजेपी का दावन थाम सकती है, काई लोग यह लिख रहे हैं, कि एक नय पहलबान जो है, वो बीजेपी में शामिल होगा, यह तमाम तरह की खबरे चल रहे हैं, इसलिए चर्चा साक्षी मलिक को लेकर सबसे जादा हो रही है, और यही वज़ा है, कि हम भी यह कह रहे हैं, कि राजनिती कुस्ती जो है, इन दोनों रैसलर के बीश हो सकती है, यह त कुमार के दावा कर रहे हैं, अपने स्ट्वीट में कि हर्याना की एक पहलवान बीजेपी के संपर्प में बताई जा रही है, और सूचना का अभी इंतजार है, यानि यह कंफर्मेशन नहीं है, कि आखर वो कौन सी पहलवान होगी, क्या नाम उसका होगा, लेकिन फिलाल की निगाय जो है, वो साक्षी मलिक पर ही टिकी हुई है, जब विनेश फोगाट और बजरंग पुनिया ने कॉंक्रिस पार्टी का दावन थामा, तो उसके बाद साक्षी मलिक काफी माहिूस नजर आई, और उनसे जब मीरिया ने बातचीत की, और पूछा कि आप क्या कहें क्या उठे भी कोई राजनीती डल से ओफर आया है, क्या वो भी किसी पार्टी को जोइन करेंगी, इस पर भी साक्षी मलिक ने जवाब तिया है, सबसे पहले वो सुनिये मैं अभी वी उस पर डटके खड़ी हूँ, महिलाओं के लिए जो रैसलिंग में जो सोशन होता था, और जो हमारांदोलन है, वो अभी मेरी तरफ से बिलकुल जा रही है, और बस मैं यही कहना चाहूंगी, कि मैं हमेशा से रैसलिंग के लिए सोचती है, यह रैसलिंग के हि पूरा लास तक लेकर जाओं, और जब तक जो है फेडरेशन हमारी क्लीन नी हो जाती, बेंड बेटियों का शोशन बंद नी हो जाता, तो मैं मेरी लडाई हम जो यह जारी रही है, हाँ देखो यह तो उनका परसनल फैसला है, उनको इच्छा होई मन में उन्होंने पार्ट पार्टी में जाने के लिए, लेकिन आंदोलन जो मेरी तरफ से है, वो जो मेरी लडाई है, वो जारी है और मैं सदा इस चीज़ के लिए काम करते रहूं, जब मुझे वाजाना ही नी, तो मैं उस चीज़ के बारे में बात ही क्या करूँ, मेरा वो मकसद ही नहीं है, ना मेर तो अपना रेलवे में जोब करती हूं और जैसा बताया कि ना मैं किसी ब्यक्तिकत पार्टी से जुड़ी हूं ना मैं किसी पार्टी का मेरा से कोई वो तो जैसे ही पदरकार मनोज कुमार की ओर से दाफा किया गया कि दरसल एक पहलवान जो है वो बीज़पी का दामन अब क्या वो साक्षी मलिक ही होंगी इसको लेकर कहने कहीं अब अठकले लगनी शुरू हो गई है और तमाब लोग जो ट्वीट कर रहे हैं उसमें ये लिख रहे हैं कि साक्षी मलिक और विनेश फोगाट को दरसल आमने सामने चुनावी मैदान में उतार दिया जाए तो हर हर्याना के इस विदानसबा चुनाव में काफी जादा एक इंट्रेस्टिंग मुकाफला जो है वो देखने को मिलेगा कई लोग ये लिख रहे हैं कि वो रैसलर जो बीजेपी में शामिल होगी वो साक्षी मलिक ही है और इसे बीजेपी हर्याना विनेश के खिलाफ उतारते तो जाहिर तोर पर ये चुनाव इंट्रेस्टिंग हो जाएगा इन खबरों के बीच बीजेपी को अपनी पूरी ताकत इस चुनाव में छोग देनी चाहिए और सरकार एक बार फिर से बीजेपी को बनानी चाहिए हर्याना में ये बात लोग कर रहे हैं लिख रहे हैं कि ज पूनिया की कर रहे हैं और साक्षी मलिक की कर रहे हैं क्योंकि ये वो तीन रैसलर हैं जो कि हमने देखा कि जंतर मंतर पर जिस तरीके से प्रोटेस्ट इन्होंने किया ब्रिज फूशन शरंसिंग के खिलाव भले ही जो है साक्षी मलिक आज ये कह रही हो कि मेरी जो लड़ा याद होगा कि विनेश फोगाठ ने भी कहे थे और विनेश फोगाठ ने ये कहा था कि मैं राजनिती नहीं चानती मुझे नहीं पता कि हर्याना विदान सभाग चुनाओ में क्या चल रहा है ये तमाम बाते उन्होंने कही थी लेकिन कल ही वो तस्वीर निकल कर साफ ने आई जब विनेश फोगाठ और बच्रंग पूनिया जो हैं वो कॉंक्रेस पार्टी में शामिल होगा है और विनेश फोगाठ अपनी जो सवाल है जुलाना वहां से दरसल उस सीट से वो चुनाओ भी लड़ेंगी इस तरीके की खबरे हैं तो सवाल यही है अब कि साक्षी मलिक अब क्या फैसला लेंगी क्योंकि शाक्षी मलिक यह कह रही है कि उन्हें भी राजनितिक दर से ओफर आए हैं लेकिन वो दरसल उन ओफर को ठुकराती रही हैं और अब वो अपनी लड़ाई जो है वो फेडरेशन के लिए ही जारी रखेंगी यह तमाम बाते वो कर रही हैं लेकिन देखना होगा कि जो यह पोस्ट किया किया है जिसमें यह पंसका दावा कर रहे हैं कि हर्याना में अब पहलवान जो है वो बीजुपी में शामिल होंगे कौन सा वो पहलवान होगा या कौन सी वो पहलवान होगी यह कही ने कही बड़ा सवाल है क्योंकि पहले से ही खबरे लगातार चल रही थी जब से यह आंदोलन की शुरुवात हुई थी कि ये पुरी तरीके से राजनितिक आंदोलन है और कहीं न कहीं अब वो चीज निकल कर सामने आ रही है जिस तरीके से विनेश फोगाट ने कॉंग्रिस पार्टी का दामन थामा है हलाकि साक्षी मलि उसका जवाब देंगी तो जवाब इस तरीके से देंगी कि वो बीजेपे में शामिल होंगी क्या कुछ होगा हर्याना विदानसभा चुनाव करीब आने तक यानि एक अक्टूबर को वहाँ पर चुनाव होने हैं चुनाव की तारीक है जहां 90 विदानसभा सीटों पर चु दो भूल लिखे